अगर किसी को इसी बूत या परेद या किसी परकार की उपरली चाया ने तंग किया हुआ है तो इस मंतर से आप उसका जाड़ा लगा सकते हो इस मंतर को आप साथ बार बोल कर और साथ बार ही जाड़ा लगाना है तो उसके उपर जो भी चाया होगी बूत परेद की या कोई भी भांदा होगी वो उतर जाएगी दूसरा कारण अगर किसी पर कोई चाया है वो तंग कर रही है तो इस मंतर को आप केले पर जाप कीजिए साथ बार साथ बार केले पर जाब कीजिए तो उस केले को आप जो रोगी है उसको खिला दीजिए तो साथ दिन साथ बार इसे जाब करना है तो रोगी को खिला दीजिए और देखना रोगी की तबियत ठीक होना शुरू हो जाएगी और अगर आपका पास कोई रोगी आता है जैसे भूत प्रेत की चाया हो तो आपने क्या करना इस मंतर को आपने जल में अभी मंतर करकर आपने साथ भार मंतर बोल कर इस जल को रोगी को साथ दिन लगातार यह जल दीजिये पीने के लिए और देखना रोगी की तबियत दीरे दीरे ठीक होना शुरू हो जाएगी अगर आप जाडा लगाओगे तो मोर पंक से ही लगाना क्या है